तो कैसे हैं आप सब? सब बढ़िया हैं? घर पे शांत हैं, सुखी हैं? मैं आज आपको दिखाने वाला हूं एक नया हेयर कट जिसके बारे में मैंने काफ़ी सारी वीडियोस में बात की है। उसका नाम है BLUNT HAIR CUT. तो अगर आप लोगों ने अभी तक एक परफेक्ट BLUNTCUT कैसे काटा जाता है, जो कि बहुत लंबे बाल थे, ऑलमोस्ट मेरे यहाँ तक आते हैं और मैंने यहाँ तक काटे हैं, तो आप समझ सकते हैं उसमें कितना मज़ा आएगा। ये वीडियो एंड तक देखिएगा, पूरी वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है, आपको मज़ा आ जाएगा। और उन बालों को, लंबे बालों को कैसे संभाल के रखें, मैंने वो भी ट्रिक बताया है इसमें। ओके, तो पूरी वीडियो देखिए, मेरे साथ बने रहिए और इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो आज हम करने वाले हैं BLUNT HAIR CUT. सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, ये हमारे क्लाइंट हैं, इनके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं। इसको एक्चुअली कॉम करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि आप देख रहे हो कि मुझे इवन टेंगल्स निकालने में प्रॉब्लम हो रही है। छोटी एज में काफ़ी लंबे बाल होने की वजह से she can't even do a comb और टेंगल फ्री करना, हेयर वॉश करना बहुत प्रॉब्लमेटिक है। तो इस वजह से एक्चुअली हमारे क्लाइंट को ये प्रॉब्लम फेस करने की वजह से हम इनको छोटा काट रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने बालों को गीला किया। मैंने सबसे पहले आपको यही सिखाया हुआ है, बाल जितने गीले होंगे उतने अच्छे कटेंगे। बालों को गीला करने के बाद मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया और उसमें लगाऊंगा कंडीशनर। अब जितना conditioner in the sense leave in conditioner, serum बोलते हैं जिसको। तो मैंने एक जगह पे टाई कर लिया है बालों को। क्लाइंट को अभी लॉन्ग लेंथ में कटवाना है, लॉन्ग BLUNT कटवाना है, जैसे कि मैंने आपको डमी में दिखाया था अपनी वीडियो में, लाइव सेशन में। तो हम पिछले साठ दिनों से लाइव आ रहे हैं। आप लोगों को मज़ा आ रहा है लाइव सेशन में? तो आज मैं वीडियो बना के दिखाने वाला था कि BLUNT HAIR CUT का एक्चुअल में वीडियो बना के दिखाया जाए आप लोगों को कि कैसा लगता है। तो मैंने क्या किया है, बालों को वहीं पे टाई कर लिया है रबर लगा के, और एक क्लाइंट का एक जो मुझे लेंथ डिसाइड करना है वो लेंथ पे रख लिया है और मैं सीज़र से काटना शुरू कर दूंगा। ध्यान से देखिएगा, मैं बालों को अच्छे से काटना शुरू कर दूंगा। कोम करके देख सकते हैं, थोड़ा सा और नीचे सोच रहा हूँ मैं लेके जाऊँ रबर को।
मैंने काटना स्टार्ट किया। इसी तरीके से क्या होगा, एक लेंथ डिसाइड हो जाएगी आपकी। जैसे ही ये आप काट देते हो, इसमें अनइवन कटते हैं हमेशा जब आपने इस तरीके से काटे हैं। देखिए कितनी लंबी चोटी मैंने काटी है, ऐसी पाँच छः कटेंगी अलग अलग सेशन में, अलग अलग सेक्शन लेके काटूंगा मैं। इसको काटने के बाद यहाँ पे हम इनको कर लेंगे स्ट्रेट हेयर कट। क्लाइंट का हेड डाउन ज़ीरो डिग्री पे, आप लोगों को पता है जैसे हम काटते हैं। इनको स्ट्रेट लाइन ज़ीरो डिग्री पे क्रिएट कर लूँगा एक। मैंने कॉम किया अच्छे से, ज़ीरो डिग्री पे लेके गया, छोटे बाल गाइडलाइन बनाऊंगा। अभी यहाँ पे गाइडलाइन क्रिएट करेंगे हम। तो मैंने एक स्ट्रेट लाइन क्रिएट की, दोनों साइड वही चीज़ करेंगे हम और यही पूरे हेयर कट में हमारा गाइडलाइन रहेगा आगे की तरफ। जितने बाल काटेंगे इसी के ऊपर ही काटेंगे हम। एक चीज़ ध्यान रखें, क्लाइंट का सर हमेशा नीचे होना चाहिए। जैसे ही बाल कटेंगे हेड डाउन होगा तो ज़्यादा अच्छे से काट पाएंगे और जो एग्जैक्ट स्ट्रेट लाइन है वो क्रिएट हो पाएगी। तो दोनों साइड मैं चेक कर लूँगा दोबारा से, क्योंकि यहाँ पे अगर गलती होती है तो पूरा हेयर कट गलत हो सकता है। ये नीचे आ रहा है Hair Solution लिखा हुआ है, ये हमारा INSTAGRAM PAGE है। अगर आपको कोई क्वेश्चंस करना है तो यहाँ पे जाके हमें क्वेश्चन कर सकते हैं आप लोग। अभी मैंने दूसरा पार्ट निकाल लिया है, इसको नीचे वाले लेंथ मेजर कर लूँगा। थोड़ा सा बड़ा है तो मैं रबर को नीचे लेके आऊँगा, ये सारे बाल कट करूँगा, देखिएगा ध्यान से, उसी तरीके से जैसे मैंने पहले काटा था। तो इससे ऐसे काटने से क्या होगा, रबर लगाने के बाद ये बाल मेरे काम आ जाएंगे इन फ्यूचर। अगर इस पे मैं कलर करना चाहता हूँ, कुछ और भी एक्सपेरिमेंट करना चाहता हूँ तो ये यूज़ में आ जाएंगे। मैंने बाल थोड़े से बड़े काटे हैं ताकि मैं जो BLUNT है वो मेरा एग्जैक्ट कटे। ध्यान से देखिएगा, ये काट लिए मैंने, इनको साइड में रख दूंगा। हर एक सेक्शन सेक्शन बाय सेक्शन लेके काटे ताकि आपको ईज़िली कॉम कर पाएँ, क्योंकि हैवी हैं बाल, कॉम करना बहुत मुश्किल हो रहा है मुझे इन बालों में। ऑलमोस्ट आप यकीन नहीं करोगे, यकीन नहीं करोगे, आधा घंटा मुझे सिर्फ टेंगल फ्री करने में लगा। सो, ऐसा होता है समटाइम बाल बहुत ज़्यादा ड्राई होने की वजह से ऐसे प्रॉब्लम करते हैं। मैं अदर साइड के बाल भी ले रहा हूँ। आप देख रहे हो मैंने 12 मिनट का वीडियो बनाया और आपको एक घंटे वाला हेयर कट 12 मिनट में दिखा दिया। अदर साइड भी उसी तरीके से मैंने बालों को एक लाइन में क्रिएट कर लिया है, काट लिया है और ये सारी पोनी टेल्स मैं संभाल लूँगा, अलग साइड में रख दूंगा। जस्ट सी इट। अभी मेरा क्राउन एरिया वाला पार्ट कट गया, इसको अभी स्ट्रेट काटना बाकी है। रबर अच्छे से लगा लें पोनी में ताकि बाल निकले नहीं।
तो पीछे के बाल अभी स्ट्रेट कट काटना बाकी है, तो मैं यहाँ पे गाइडलाइन देखूंगा। बॉक्स एरिया काटने के बाद साइड के बाल काटना शुरू करूंगा। एक स्ट्रेट लाइन क्रिएट करेंगे, हमें जो लॉन्ग BLUNT में चाहिए होता है, जो मैंने आपको मेरी डमी पे दिखाया था डेमो में, उसी तरह उसी तरह अभी अदर साइड भी कॉम करेंगे। जितने बड़े बाल हैं उनको कट कर लेंगे। ध्यान से देखिएगा, एक बहुत बड़ा इसमें ध्यान देने वाला क्या चीज़ है कि हम इसको ज़ीरो डिग्री पे काट रहे हैं और एकदम स्ट्रेट लाइन क्रिएट कर रहे हैं। तो आप इसको वन लेंथ बोल सकते हैं, स्ट्रेट लाइन कट नहीं आता है, ये वन लेंथ ही कट है। अभी साइड के आगे वाले बाल मैं मेजर कर लूँगा, बाल थोड़े से बड़े हैं तो रबर को थोड़ा सा नीचे लेके आऊँगा, just see it and cut down कर दूंगा, कट कर दूंगा बालों को। बाल कट करना ईजिली है, बट उसको ध्यान से कट करें जब आप उसको अच्छे से क्या कर रहे हैं, मेजरमेंट ले रहे हैं। अभी मैं पीछे वाले बालों की गाइडलाइन लेके शोल्डर के ऊपर स्ट्रेट लाइन क्रिएट कर देंगे हम यहाँ पे। वो आप लोगों ने देखा हुआ है मैं कैसे काटता हूँ, वही सेम तरीके से कॉम करेंगे अच्छे से एंड बालों को स्ट्रेट लाइन क्रिएट कर देंगे एकदम स्ट्रेट। पसंद आया ये साइड। अभी अदर साइड भी मैं ब्रश करके बालों को अच्छे से रबर लगा दूंगा, ताकि देखिएगा ध्यान से मैं कैसे लगा रहा हूँ। मैंने लिया, मेजर किया, यहाँ पे रबर बैंड रखा, उसी तरीके से मैंने रबर बैंड लगा दिया, जस्ट सी इट, और काट दिया। जितने बाल हैं उनको अच्छे से संभाल के रख लिया। अब ये सब काटने के बाद यहाँ पे एक बहुत बढ़िया चीज़ मैं और एक्स्ट्रा ऐड कर रहा हूँ इस हेयर कट में, ध्यान से देखिएगा। जैसे ही मैं ये वन लेंथ कर लेता हूँ उसके बाद मैं कुछ डिफरेंट करने वाला हूँ ये हेयर कट में। ये वीडियो एंड तक देखें तभी मज़ा आएगा ये वीडियो का पूरा। ये स्ट्रेट लाइन क्रिएट कर रहा हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ज़्यादा देखने वाला इसमें नहीं है। स्ट्रेट लाइन क्रिएट होते ही आप लोगों को डिफरेंस शेयर क्या करने वाला हूँ इस हेयर कट में कि मैंने डिफरेंट क्या काटा है। अभी यहाँ पे हम ले लेंगे बॉक्स का एरिया। तो बॉक्स को कैसे काटना है, मैं बॉक्स अलग काटने वाला हूँ यहाँ पे। अब ये ध्यान देना है कि कैसा काट रहा हूँ और क्यों काट रहा हूँ। मैंने कॉम किया है, मैं थोड़ा सा चेयर को सेट कर लूँगा पहले काटने से पहले, क्योंकि इसमें दिख नहीं रहा है, मुझे पता चला है। और कैमरा भी थोड़ा सेट करूँगा ताकि ज़्यादा अच्छे से दिखे आप लोगों को। जस्ट वॉच इट, ध्यान से देखिएगा। मैं बालों को ऊपर लेके गया 90 डिग्री पे, एक कॉम से थोड़े से ज़्यादा लेंथ रखूँगा इसका इसका भी रीज़न बताऊंगा मैंने ये इतने शॉर्ट क्यों किया टॉप जो है, इसके पीछे रीज़न है, इसलिए मैंने इतने बाल छोटे कर दिए टॉप के। अभी इनको क्या करूँगा, एक बार चेक कर लूँगा फ्रंट में लेके जाके, जो लेयरिंग हम करते हैं वही चेक कर लेंगे एक कॉम से थोड़ा सा ज़्यादा, ताकि कल को ये क्लाइंट हमारा पोनी बनाना चाहे तो पोनी भी बन जाए, दिक्कत ना आए। मैं इसको अभी अलग से क्लच कर दूंगा, अलग से क्लिप कर दूंगा। इसमें अभी हम करेंगे ड्रायर, बालों को अच्छे से कर देंगे ड्राई। ड्राई करने से पहले एक बार दोनों साइड भी चेक कर लेंगे, इनको भी आगे लेयर की तरह ही चेक करूंगा, क्योंकि ये लॉन्ग BLUNT है तो लॉन्ग BLUNT में ये आप चेकिंग कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसा वो टेंशन वाला ज़रूरी नहीं है कि आप ये लेयर क्यों ऐड कर रहे हो। इस हेयर कट में लेयरिंग भी ऐड कर सकते हो, तो उससे जो लुक है, फ्रंट हेयर लुक जो है वो बेस्ट आएगा, अच्छा आएगा। तो मैं फिर से बॉक्स निकाल लूँगा, उसको टाई कर दूंगा। क्यों वो अलग से टाई क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि उसको मुझे अच्छे से ब्लो ड्राई सेटअप करके देना है। अगर ब्लो ड्राई टॉप का बॉक्स एरिया का सबसे अच्छा होगा, जो सबसे लास्ट में करता हूँ, उससे ही पूरे हेयर कट का लुक आएगा, ये आप देखेंगे अभी। तो मैं ब्लो ड्राई शुरू करूँगा। तो मैं ब्लो ड्राई शुरू करूँगा। इसके बाद आप ध्यान से देखिएगा मैं क्या कर रहा हूँ, बालों को ड्राई करना शुरू करूँगा, सेक्शनिंग में डिवाइड कर लूँगा। मैं चेक कर रहा हूँ थोड़ा थोड़ा, चेकिंग ज़रूरी है, मस्ट है। जहाँ आपको लगता है कि कहीं कुछ प्रॉब्लम आने वाली है, चेकिंग करते रहें। अभी हम ड्रायर यूज़ करेंगे। मैंने ड्रायर का थोड़ा सा वीडियो आप लोगों के लिए बनाया था ताकि आप लोग भी देख पाएँ। मैं सेक्शन ले रहा हूँ, एकदम पतले पतले बालों को खींच रहा हूँ, सिर्फ स्ट्रेट ब्लो ड्राई करना है, इसमें कुछ भी नहीं करना है। साथ में वेंट ब्रश भी यूज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, और हल्का सा उन्हीं बालों को जब गर्म होते हैं तो ब्रश से आउट कर दे रहा हूँ, एंड्स को थोड़ा सा आउट कर दे रहा हूँ, जिसकी वजह से जो एंड्स हैं वो अच्छे दिखेंगे। ध्यान से देखिएगा, मैं जो डेनमैन का राउंड ब्रश यूज़ कर रहा हूँ बड़ा वाला, जो कि बालों को सीधा करता है। और मेरा जो ड्रायर है वो है चोबा कंपनी का। मैं एक्चुअली यही यूज़ कर रहा हूँ पिछले ऑलमोस्ट दस साल से और बहुत अच्छा चल रहा है। आई डोंट थिंक अगर आप एक अच्छा ड्रायर ले लेते हैं तो वो सालों तक चलता है, उसके बाद ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे सेक्शन बाय सेक्शन अभी साइड में आ जाता हूँ, साइड वाले बालों को भी स्ट्रेट कर लूँगा। ये इसलिए थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया है, ये वीडियो लंबा हो जाता है। और मैं आपको बताऊं, जिन लोगों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग जाएं सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। जो लोग नए आ रहे हैं, जो लोग मेरे साथ पहले से जुड़े हुए हैं, वो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। अगर आपको मेरा काम पसंद आता है, मेरी लाइव वीडियोस और मेरी वीडियोस पसंद आती है तो लाइक करें। और Instagram पे हमारा अकाउंट है अगर किसी को किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन करना है तो आप इंस्टाग्राम पे हमें मैसेज करके पूछ सकते हो। और जो लाइव क्लासेस हैं, अगर आपको लेनी है, उसको ज्वाइन करना है, मेंबर बनना है, उसके लिए पर्टिकुलर फ़ीस है, वो फ़ीस आपको पे करना पड़ता है। और पे करने के बाद आपको हम नोट्स प्रोवाइड करवाते हैं कलर थ्योरी के एंड हेयर कटिंग थ्योरी के। तो वो नोट्स आपको मिलते हैं हमारी तरफ से जैसे ही आप हमें ज्वाइन करते हो, पे करते हो। देखिए अभी मैंने सारे बाल जो हैं वो स्ट्रेट कर दिए हैं साइड में, और ऊपर वाले बाल अभी बॉक्स एरिया आगे लेके जा रहा हूँ। जैसे मैंने कट किया था आगे की तरफ, उनको अच्छे से सेट कर दूंगा, उसमें ब्रश करके मैं क्लिप लगा दूंगा। अभी रह गया पीछे वाला पार्ट, उसको भी उसी तरीके से। ये देखिए नीचे आ गया Hair Solution लिखा हुआ, ये मेरा पेज है INSTAGRAM के ऊपर, आप जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे पूरा हेयर कट हो गया। ऊपर राइट साइड में मेरा नंबर आ रहा है seven zero five three double one double six double six. आप कॉल करके मेरे से मेंबर बन सकते हैं। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाता है, देखिएगा मैं साइड में छोड़ूंगा। अभी टॉप पार्ट मैंने जो शॉर्ट किया था ये उसका रिजल्ट है। हमने इतना शॉर्ट करने का मीनिंग ये था कि ये ऐसे दिखे, ऐसा लुक आए। बाकी बाल सारे स्ट्रेट और वन लेंथ है, फ्रंट जो टॉप है वो साइड बैंग दे रहा है। तो ये बेस्ट कट था अभी तक का, जो BLUNT लॉन्ग BLUNT आप कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलूंगा। मेरे साथ बने रहिए मेरे चैनल पे hair solution. Welcome and thank you for watching my video.